बिग बॉस के घर में किस तरह से मेकर्स जो हैं वो कंटेस्टेंट्स और ओडियन्स के भीच में आख मी छूली खेलने का काम कर रहे हैं मेकर्स किस तरह से कंटेस्टेंट्स को छुपा रहे हैं फुर उनको रिवील कर रहे हैं और ऐसे twist जो है वो बहुत बार आये हैं इस season 14 में अब आपको बताते हैं कि एक और नया twist जो कि सामने आ चुका है जिसमें अब खबरे हैं कि अजास खान जो कि अब घर से exit ले लेंगे खबरिक ये भी थी कि Ajaz Khan जब घर से exit लेंगे तो उनका जो main reason क्या रहेगा ये reason था कि उनका एक film का shoot है जो कि उन्हें complete करना था 2020 में ही लेकिन Big Boss के चलते वो उस film के shoot को complete नहीं कर पाए लेकिन अब Ajaz Khan जो है वो घर से भार जाएंगे और वो अपनी film के shoot को complete करेंगे इसी के चलते Big Boss को extend भी किया गया है one and a half month मतलब March के mid तक Big Boss चलेगा और अब आपको बताते हैं कि फिलहाल के लिए Ajaz Khan को कौन करेंगी represent कौन से ऐसे contestant है जो कि Ajaz Khan को represent करेंगे वो है देवलीना बटाचार जी देवलीना बटाचार जी जो कि अब आपको बताते हैं कि वो secret room में रहेंगी कुछ दिनों तक उसके बाद वो घर में आ जाएंगी और Ajaz Khan जो कि तीन हफते के लिए बाहर जा रहे हैं और तीन हफते बाद वो अपनी फिल्म की shoot खतम करने के बाद फिर से वो बिग बॉस के भी घर में आ जाएंगे और आपको बदाते हैं कि आखिरकार fans के क्या reaction है बिग बॉस के घर से जब Ajaz Khan की exit होगी और यह बात confirm भी हो चुकी है और देवलीना के entry भी confirm हो चुकी है एक fan है जिनों लिखा है A big hug to my dear I am so proud of you guys for standing strong by his side throughout his journey Ajaz Khan you already won we are a family no Ajaz no BB14 fans ने अब BB14 पर हमला बोल दिया है और कह दिया है कि अगर Ajaz Khan नहीं होंगे तो BB14 भी नहीं होगा हम सब नहीं देखेंगे वहीं एक और user है जिनों ने लिखा है I have held many things in my hand and I have lost them all but whatever I have placed in God's hand that I still possess no Ajaz no BB14 what the hell I am hearing we deserve to see his journey video no Ajaz no BB14 और एक और user है जिनों ने लिखा Ajaz Khan warriors please don't be disheartened think about him how badly he wanted to win and to leave let's make this trend a big one he will be so happy to see we have done a 1 million trend for him मतलब 1 million का trend उस पर चल चुका है no Ajaz no BB14 so let's all just give our best for him one last time so आपको बता दें कि अब देवलीना भटाचार जी जो की Ajaz Khan को रेप्रेजेंट करेंगे और वो घर में आके चीज़े को किस तरह से चेंज करती है ये देखना काफी ज़ादा important होगा और किस तरह से वो घर में इस गेम को खेलेंगे आप क्या करना चाहते हैं हमें कमेंट करके जरूर पता हैं और क्या आप भी चाहते हैं कि Ajaz Khan की exit हो जाए हमें कमेंट जरूर करें साथ ही चैनल को subscribe करें ऐसी updates के लिए